हेलो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो है रियल लाइफ प्रॉब्लम पर, जो मैंने आज फेस की एक बहुत बड़े डेटा पर काम करते समय। मुझे pivot table बनानी थी, लेकिन वो pivot table मेरी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं बन रही थी। नॉर्मली जब हम pivot table बनाते हैं तो हम क्विकली एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा डेटा इमीडिएटली बन जाए। जैसे कि एक ये डेटा है और इसमें अगर मुझे pivot table बनानी है तो मैं सिंपल करूँगा कि pivot table का ऑप्शन ओपन करूँ और एंटर करके नेक्स्ट शीट में जाके और सिंपल जैसे मैं यहाँ पर ब्रांच का नाम ले लूँ और यहाँ पर जैन, फेब, मार्च और इस तरह से रेवेन्यू का मेरा शीट रेडी हो जाए विद इन फ्यू सेकेंड्स। लेकिन जब मैं pivot table बना रहा हूँ, जैसे कि ये दूसरा जो डेटा है इस पर देखिए, जब मैं pivot table बनाता हूँ तो मैं पिवट फंक्शन में गया हूँ और जब मैंने pivot table बनाई और ब्रांच का नेम सिलेक्ट किया और उसके बाद जैसे ही मैंने जनवरी का डेटा सिलेक्ट किया तो आप देखेंगे कि ये वैल्यूज़ में ना आकर यहाँ पर आना चाहिए, ये रोज़ में ही आ रहा है। इसके बाद इसको फॉर एग्जांपल अनसेलेक्ट कर देता हूँ और फैब का सिलेक्ट करता हूँ, फैब का भी वैसे ही आ रहा है, मार्च का भी वैसे ही आ रहा है। और जब यहाँ से उठा के मैं इसको ड्रैग करके वैल्यूज़ में रखता हूँ तो फिर ये काउंट में कन्वर्ट हो जाता है, जबकि इसे सम आना चाहिए। तो फिर मुझे अगर फॉर एग्जांपल मुझे ये हंड्रेड फील्ड्स का डेटा बनाना है तो फिर एक एक फील्ड में जाके मुझे फील्ड वैल्यू सेटिंग में जाके इसको सम करना पड़ेगा, जो कि बहुत पेनफुल होता है। अगर आपको इतने सारे फील्ड यहाँ पर डालने, पहले डालने पड़े और फिर उनको एक एक में जाके सम पर क्लिक करके कर, वैल्यू चेंज करना पड़े तो बहुत टायरिंग हो जाता है। तो इसके लिए मैंने फाइंड आउट किया कि इसका सॉल्यूशन क्या है। इसके सॉल्यूशन करने के लिए आप अपने डेटा को बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा कि वहाँ पर कोई भी सेल ब्लैंक है क्या। अगर कोई भी सेल ब्लैंक होगी तो ये उन नंबर्स को वैल्यू ना काउंट करके एक टेक्स्ट काउंट करता है, जिस वजह से वो सम की जगह पर काउंट में कन्वर्ट हो जाता है। तो सबसे पहले इसका सॉल्यूशन क्या है कि आप अपना डेटा सिलेक्ट कीजिए और डेटा में जहाँ पर भी ब्लैंक सेल्स हैं तो उनको आप ज़ीरो से रिप्लेस कर दीजिए। तो ब्लैंक सेलेक्ट सेल सिलेक्ट करने के लिए तो कंट्रोल जी कीजिए, गो टू में जाइए, स्पेशल में जाकर ब्लैंक सिलेक्ट करना है आपको और ओके कर देना है। तो आपकी ब्लैंक जो सिलेक्ट सेल्स होंगी वो सिलेक्ट हो जाएंगी। इसके बाद ज़ीरो प्रेस कीजिए और कंट्रोल करके एंटर कर दीजिए, तो आपकी ये ज़ीरो आ जाएगी पूरे डेटा में। अब फिर से ट्राई करते हैं इसको। मैं pivot table सारे डिलीट कर देता हूँ।
अब ये दूसरे वाले डेटा पर फिर से मैं Pivot Table बनाता हूँ। इंसर्ट Pivot Table, ओके, ये आ गया और मैंने ब्रांच ले लिया और फिर जनवरी लिया, परफेक्ट आ गया। देखिए फरवरी भी परफेक्ट आ गया, मार्च फिर गलत आ रहा है। इसका मतलब अब मार्च के कॉलम में जाके देखना होगा कि अभी भी कुछ और मिस्टेक है। ओके, मार्च में आप देखेंगे यहाँ पर एन ए लिखा हुआ है, एन ए, तो एन ए जो लिखा हुआ है ये ऑलरेडी टेक्स्ट है, तो ये टेक्स्ट को फिर से काउंट नहीं करेगा। तो सेकंड जो आपको चीज़ देखनी है कि कहीं भी अगर आपके वैल्यू वाले कॉलम में जहाँ पर न्यूमेरिक वैल्यूज़ है वहाँ पर अगर टेक्स्ट लिखा हुआ है तो वो टेक्स्ट को आपको हटा के उसको वैल्यू में कन्वर्ट कर देना है। सेम जैसे हमने ब्लैंक सेल्स को हटा के ज़ीरो में कन्वर्ट कर दिया, इसी तरह से आप ये भी कर सकते हैं, मैनुअली कर सकते हैं अगर छोटा डेटा है तो। अगर बड़ा डेटा है तो आप जैसे मैंने यहाँ पर एन ए लिखा हुआ है, एन ए को मैंने ज़ीरो से रिप्लेस कर दिया, तो आप देखिए ये मेरा डेटा चेंज हो गया। अब मैं फिर से इसकी Pivot Table बनाऊंगा, एक बार फिर से डिलीट की Pivot Table और फिर से Pivot Table बनाया, ब्रांच का नेम लिया और फिर देखिए Jan, Feb, March, April. By default जैसे ही आप क्लिक कर रहे हैं ये सेल यहाँ पर आ रहे हैं, डेटा यहाँ पर आ रहा है वैल्यूज़ वाले कॉलम में, और बाय डिफ़ॉल्ट ये सम भी हो रहा है। तो दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, एक कि आपकी सेल्स ब्लैंक नहीं होना चाहिए, दूसरी किसी भी सेल में टेक्स्ट नहीं होना चाहिए, ऑल न्यूमेरिक वैल्यूज़ वाले कॉलम्स में केवल न्यूमेरिक वैल्यूज़ होना चाहिए। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्प करेगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम हम अक्सर फेस करते हैं जब भी हम बड़ी फाइल्स पर काम करते हैं। तो so if you like this video please subscribe my channel. Thank you.